Secondary school. और आज हमारे sharda sadan की यूट्यूब चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए डियर स्टूडेंट, हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो प्रीवियस टॉपिक में हमने पढ़ा इंटीग्रेशन, जो टॉपिक टॉपिक चल रहा था हमारा इंटीग्रेशन में हम पढ़ रहे थे बेटा इंडेफिनेट इंटीग्रेशन। तो इंडेफिनेट में हमने 7.1 से लेकर के 7.4 जो एक्सरसाइज है उसकी जो डाउट्स है वो अपन ने क्लियर की, उसके क्वेश्चन सोल्व किए। आज जो है बेटा हम 7.4 जो एक्सरसाइज है उसकी कुछ बची हुई डाउट्स जो हैं वो क्लियर करते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स की काफ़ी डिमांड्स है। इसके बाद में आज अपन जो है नया जो टॉपिक होगा वो पढ़ेंगे बेटा integration using by partial fractions. देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव है, question number five integration find करना है बेटा आपको। Integration of two x sorry three x है यहां पर, three x upon one plus two x to the power four d x, इस वाले फंक्शन का हमें इंटीग्रेशन फाइंड करना है। तो देखिए बेटा सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका जो सॉल्यूशन है वो हम करेंगे। तो इसके जो सॉल्यूशन में बेटा, इसके सॉल्यूशन में देखिए सबसे पहले हम जो है पढ़ रहे थे बेटा इंटीग्रेशन बाय जो पर्टिकुलर फंक्शन था या integration of some particular function अपन पढ़ रहे थे। तो इसमें देखिए बेटा सबसे पहले इसको पर्टिकुलर फंक्शन में कन्वर्ट करेंगे। पर्टिकुलर फंक्शन में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले इसको स्क्वायर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा? स्क्वायर में। तो देखिए बेटा स्क्वायर में कन्वर्ट करने के लिए आप क्या करोगे, three x d x as it रहेगा बेटा, इसको one plus two x to the power four को मैं स्क्वायर में कन्वर्ट करूं तो मैं इसको यहां ऐसे यूज करूंगा root two x square to the power two. ये हमने इसको स्क्वायर में कन्वर्ट कर लिया बेटा। अब स्क्वायर में कन्वर्ट करने के बाद में आप क्या करोगे, यहां लेट करोगे, let root two x square equal to t, root two x square equal to t. इसका आप डिफ्रेंशिएशन करोगे ऑन डिफ्रेंशिएशन, क्योंकि सब्स्टिट्यूशन जब भी करते हो तो आप उसका डिफ्रेंशिएशन करोगे। और रूट टू यहां पर क्या है बेटा, कॉन्स्टेंट है, एज it रहेगा इंटीग्रेशन में, और एक्स स्क्वायर का जो डिफ्रेंशिएशन है वो आएगा बेटा टू एक्स, फिर dx equal to d t. इसको आप ऐसे यूज कर सकते हो बेटा two root two x d x equal to d t. अब देखिए बेटा आपके पास जो क्वेश्चन था उस क्वेश्चन में आपके पास x के मल्टीप्लाई में टू रूट टू मल्टीप्लाई में नहीं है तो ये डिवाइड में आएगा। फिर हमारे पास क्या आएगा बेटा, x d x equal to one by two root two d t. ये आपको बेटा पुट करना है। क्या करना है बेटा, पुट कर देना है। क्या करना है आपको, ये पुट कर देना है। अब ये आपको पुट करना है तो पुट करने के लिए आप क्या करोगे, रखिए इसमें बेटा, तो आपके पास क्या आएगा बेटा, देखो ऑलरेडी उसमें कांस्टेंट थ्री था, मैंने कहा था इंटीग्रेशन हो चाहे डिफरेंशिएशन हो, कांस्टेंट जो होता है वो बाहर रहता है, ठीक है ना। तो आपके पास जो आएगा वो आएगा बेटा three upon two root two into integration x d x के पहले पे क्या था बेटा, d t into one by two root two, one by two root two को अपन ने कांस्टेंट मान के बाहर कर दिया इसे, ठीक है। और अपॉन में क्या रहेगा बेटा, वन प्लस टी स्क्वायर, यहां अपन वन टू द स्क्वायर भी शो कर सकते हैं। अब ऐसा जो पर्टिकुलर फंक्शन था वो आपको मैंने बताया था one upon x square plus a square, जो किसका इंटीग्रेशन होता है बेटा, वो होता है one upon a tan inverse x upon a का। तो आप यहां इसका इंटीग्रेशन आप आसानी से कर लोगे। तो बेटा three upon two root two into one upon a, a के पहले पे कितना है बेटा वन, जो ए होगा वो हमेशा कांस्टेंट होगा, ठीक है, into tan inverse x, x जो है यहां टी या एक्स जो टर्म होगी उसमें होगा, तो क्या आएगा बेटा एक्स यहां पर टी अपॉन ए वन और प्लस सी। आप इसे सोल्व करोगे तो three upon two root two into tan inverse t plus c. अब आपके पास जो टी का वैल्यू है बेटा वो क्या है, वो पुट कर दीजिए इसमें, three upon two root two into tan inverse t equal to क्या लेट किया बेटा आपने, क्या लेट किया भाई, root two x square plus c. ये इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा जो आपको क्वेश्चन में सोल्व करना है। क्लियर? तो इस टाइप से क्या करोगे बेटा आप इसका इंटीग्रेशन फाइंड कर लोगे आप। नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बेटा, ट्वेंटी में आपको गिवन है क्या, इंटीग्रेशन फाइंड करना आपको, integration is equal to find करना है बेटा x plus two upon root of four x minus x square d x, ये आपको फाइंड करना है, ठीक है बेटा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहां पर ये देखिए बेटा, इसका जो सॉल्यूशन है वो आपको कैसे करना है। तो इसका जो सॉल्यूशन होगा उसमें देखिए बेटा आप भाई सबसे पहले देखिए अपर वाला जो पोर्शन उसमें ये देखिए आपकी जो डिनोमिनेटर में है रूट वाला जो फंक्शन है उसका अपन डिफ्रेंशिएशन करें और डिफ्रेंशिएशन करने से हमारे पास अपर वाला पोर्शन आता कि नहीं आता। भाई इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे फोर माइनस टू एक्स होगा, फोर माइनस टू एक्स क्या होगा, फोर माइनस टू एक्स होगा। क्लियर बेटा? अगर यहां पर हम इसको लेट करके इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो ये अपर वाला पोर्शन आता है क्या? नहीं आता है, नहीं आ रहा ना भाई। अब आप क्या करोगे, ध्यान दो यहां पर, तो आप जैसे इसमें आप ध्यान दीजिए x प्लस टू जो है इसको आप लेट कर लीजिए, क्या करोगे, लेट कर लो। Let x plus two is equal to a into differentiation of जो रूट के अंदर उसको लो, रूट के अंदर जो दिया हुआ है उसका आप क्या करोगे, डिफ्रेंशिएशन करोगे, four x minus x square plus b. इस side x plus two as it चलेगा बेटा, ए इंटू डेरिवेटिव इसका डिफ्रेंशिएशन करो बेटा, फोर माइनस टू एक्स फिर plus b, so x plus two is equal to ये जो कॉन्स्टेंट है ए और बी इनको आप मल्टीप्लाई करो अंदर, फोर ए माइनस यहां पर कितना आएगा बेटा, माइनस का two a x plus b. अब यहां पर आप कंपेयरिंग कर दो बेटा, ऑन कंपेयरिंग। अब इसकी आप कंपेयरिंग करोगे तो क्या आएगा बेटा, ध्यान दो यहां पर, इधर देखो कोफिशिएंट ऑफ एक्स कितना है वन, और उस साइड में कोफिशिएंट ऑफ एक्स कितना है, तो वन इक्वल टू कितना आएगा, माइनस का two a, so a equal to कितना आएगा बेटा, माइनस वन बाई टू, ठीक है। और इसके बाद में देखिए बेटा कॉन्स्टेंट टर्म इस साइड में कितना है, कॉन्स्टेंट टर्म टू, और उस साइड में कितना है फोर ए प्लस बी। तो आप यहां कॉन्स्टेंट टर्म की जो है कंपेयरिंग करोगे कॉन्स्टेंट टर्म, तो क्या आएगा बेटा, ध्यान दीजिए, two equal to four a plus b, two equal to four into a का वैल्यू आप फाइंड कर चुके पहले, minus one by two a का वैल्यू कितना है बेटा, minus one by two plus b, two two जा फोर, तो टू इक्वल टू कितना आएगा बेटा, minus two plus b, so b equal to कितना आएगा फोर, कितना आएगा बेटा बी इक्वल टू। ये हमने कॉन्स्टेंट जो लेट किए थे ए और बी उनका वैल्यू हमने फाइंड कर लिया। अब देखिए बेटा नेक्स्ट आप क्या करोगे, पुट कर दीजिए। नाउ इंटीग्रेशन किसका फाइंड कर रहे थे आप भाई बताओ, आपने x प्लस टू के प्लेस पे क्या लेट किया भाई, x प्लस टू के प्लेस पे आपने जो लेट किया वो देखिए क्या लेट किया, ये रहा, इसको आप इक्वेशन नंबर फर्स्ट दे देना यहां से, ये आपने इसके इज इक्वल टू ये लेट किया है, तो आप रखोगे यहां पर क्या आया बेटा, हाँ भाई क्या लेट किया आपने, a into a into four minus two x और प्लस बी अपॉन में जो दिया हुआ वो आपके पास क्या है बेटा, root four x minus x square, यही है ना। अब आप क्या करोगे बेटा, यहां से ए और बी का वैल्यू पुट कर दीजिए, ए और बी का वैल्यू पुट करना है, क्योंकि आपके पास देखो बेटा यहां पर दो फंक्शन है जो प्लस में गिवन है, तो आप इनको अलग अलग कर लो एक बार चाहो तो। A into two, a into four, a into four minus two x upon root four x minus x square d x, फिर प्लस कॉन्स्टेंट बेटा b upon root of four minus x square d x, यही है बेटा। अब क्या करोगे, अब आप ए और बी का वैल्यू पुट कर दीजिए। यहां पर क्या करोगे बेटा, ए और बी का वैल्यू पुट कर दीजिए। ए का वैल्यू कितना है बेटा, minus one by two into four minus two x d x upon root four x minus x square plus b का वैल्यू कितना है बेटा, b is equal to four, so d x upon root of four minus x square, four minus x square आ गया बेटा। अब यहां पर देखिए बेटा, ये आई था, आप लेट कर लेना, let I equal to I one plus I two, इसको इक्वेशन नंबर टू शो कर देना। क्लियर बेटा। अब आप आई वन और आई टू को सेपरेट सेपरेट इनको सोल्व करोगे तो क्या आएगा बेटा, ध्यान देना। Now I one equal to, I one equal to कितना है बेटा, minus one by two integration four minus two x upon root of four x minus x square. तो यहां आप क्या करोगे, अगेन लेट, क्या लेट करोगे बेटा, four x minus x square equal to t. On differentiation क्या आएगा बेटा, ऑन डिफरेंशिएशन बताओ यहां पर, ऑन डिफरेंशिएशन क्या आएगा, four minus two x d x equal to d t. ये पुट करना है बेटा आपको, ये क्या करना है आपको, पुट कर देना है।
हाँ भाई, अब देखिए बेटा यहां पर हमारे पास क्या आएगा, फोर माइनस टू एक्स आ गया, क्योंकि हमने किसका किया बेटा, फोर एक्स का डिफरेंशिएशन किया, फोर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन किया, माइनस टू एक्स। क्लियर बेटा? अब देखिए नेक्स्ट, आप यहां पर ये पुट करोगे तो I one is equal to कितना आएगा बेटा बताओ, माइनस वन बाई टू बाहर चल रहा था, डी टी अपॉन में रूट टी। इसको आप आगे सोल्व करोगे तो क्या आएगा बेटा, minus one by two, one by root two, root जो टी है इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, two root t plus c one, two से टू कैंसिल कर दो बेटा, minus root t plus c. हाँ भाई, रूट टी का वैल्यू, रूट में जो टी है उसका वैल्यू क्या था बेटा, four x minus x square plus c one, equation number third. Clear बेटा? ये हमने सोल्व कर लिया, यहां तक किसी को डाउट है? अब इसी टाइप से हम क्या करेंगे, इक्वेशन जो सेकंड वाला इंटीग्रेशन है, सेकंड का जो इंटीग्रेशन उसको सोल्व करेंगे हम। And I two equal to कितना है बेटा, आई टू इक्वल टू आपको गिवन है four into integration of root of four x minus x square, ये आपको गिवन है। तो यहां ध्यान देना भाई, क्या करोगे अब इसको आप परफेक्ट स्क्वायर मेथड से सोल्व करोगे, तो आप यहां लिखोगे यूजिंग परफेक्ट स्क्वायर मेथड। तो परफेक्ट स्क्वायर मेथड आप यूज करोगे तो क्या आएगा बेटा बताओ, फोर बाहर रहेगा dx। तो मैंने कहा था एक्स स्क्वायर जो पॉजिटिव होना चाहिए, तो आप क्या करोगे, सबसे पहले इसको माइनस कॉमन शो करके इसको पॉजिटिव बनाओगे, तो x square minus four x. अब x का जो कोफिशिएंट है वो फोर है, फोर का हाफ कितना होता है टू, टू का स्क्वायर फोर प्लस कर दो और फोर माइनस कर दो, टू स्क्वायर प्लस और टू स्क्वायर माइनस। तो आपके पास क्या आएगा बेटा, dx upon root of. अब यहां से देखो बेटा स्क्वायर आपके पास किसका बन रहा है, x माइनस टू का तो होल स्क्वायर बन रहा है, और ये माइनस का जो टू स्क्वायर है ये इधर आ जाएगा तो ये बन जाएगा प्लस का टू स्क्वायर माइनस, यहां से स्क्वायर बनेगा x माइनस टू का अब आप यहां इसको डायरेक्ट कर सकते हो, क्लियर बेटा। तो आपको ऐसा इंटीग्रेशन बताया था मैंने, x square minus a square root में हो तो उसका इंटीग्रेशन क्या होगा, sine inverse x upon a. तो आप यहां यूज करो बेटा four into sine inverse x के प्लेस पे x minus two upon a के प्लेस पे कितना है बेटा टू और प्लस सी। यह आ गया बेटा इक्वेशन नंबर फोर। अब आप क्या करोगे, from equation number second third and fourth, now from equation second third and fourth. अब देखिए बेटा equation number second third and fourth से क्या लिखोगे आप, इंटीग्रेशन इज इक्वल टू, आप बेटा I one आया माइनस, यहां पर आप जो है ये जो कांस्टेंट है सी टू अप्लाई करोगे यहां पर, और इधर क्या है minus root of four x minus x square plus c one, फिर plus four sine inverse x minus two by two plus c two. अब देखो इंटीग्रेशन में दो से ज्यादा कांस्टेंट होते हैं तो उनको एक ही कांस्टेंट के सिंबल से शो करेंगे। तो आपके पास इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा बेटा, minus root of four x minus x square plus four sine inverse x minus two by two plus c. ये इसका इंटीग्रेशन आप फाइंड कर लोगे। अब इस टाइप से इसका सॉल्यूशन करेंगे अपन। नोट कीजिए बेटा इसे। नेक्स्ट टॉपिक है बेटा, ध्यान दो अपने पास, Integration using by partial fraction, partial fractions, आंशिक भिन्नों के वियोजन से समाकलन ज्ञात करना। ध्यान दो बेटा। तो सबसे पहले देखो इसमें आपको एक कंसेप्ट याद रखना है। जैसे ध्यान दो इधर बेटा, एक तो होता है इसमें नोमिनेटर और एक होता है डिनोमिनेटर। जैसे आपके पास होता है बेटा पी एक्स और एक होता है क्यू एक्स, इसको अपन नोमिनेटर पढ़ते हैं बेटा और इसको डिनोमिनेटर पढ़ते हैं, ठीक है। अब सबसे पहले आपको इसमें क्या ध्यान देना, एक तो होता है बेटा रेशनल प्रॉपर फंक्शन और एक होता है बेटा इरेशनल प्रॉपर फंक्शन।
एक तो होता है इसमें परिमेय वास्तविक फलन होता है और एक होता है परिमेय विषम फलन, ठीक है। वो क्या होते हैं ध्यान दो बेटा। जैसे इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, पीएक्स इस टाइप के जो कंसेप्ट में आपको क्या करना है बेटा, नोमिनेटर की जो पावर है वो डिनोमिनेटर की पावर से लेस होनी चाहिए, ध्यान रखना, तभी आप इसमें integration using by partial fraction use कर सकते हो। क्लियर? जैसे मैं आपको कहूं, जैसे मान लीजिए बेटा, जैसे आपके पास फॉर एग्जांपल एक फंक्शन है x plus one upon x minus two और x माइनस थ्री है, इसका आपको इंटीग्रेशन करना हो तो देखो बेटा x ऊपर वाला जो नोमिनेटर उसमें x की पावर कितना है वन, नीचे वाला जो डिनोमिनेटर है उसमें x की मैक्सिमम पावर कितनी है टू, क्योंकि जितने फैक्टर होंगे उतनी उसकी पावर, ध्यान रखना जितने फैक्टर होंगे उतनी उसकी पावर। तो इसमें दो फैक्टर तो x की पावर कितनी होगी इसमें टू। तो इस टाइप वाले का आप क्या कर सकते हो, integration using by partial fraction से आप इसका इंटीग्रेशन फाइंड कर लोगे। लेकिन कई बार क्या आता है, कंडीशन ये आती है, ध्यान दो बेटा, कि अगर नॉमिनेटर की जो पावर है डिनोमिनेटर की पावर से ज्यादा है या उसके इक्वल है तो हम क्या करेंगे, उसकी पावर को क्या करेंगे, डाउन करेंगे। पावर को क्या करेंगे हम, उसकी पावर को डाउन करेंगे। डाउन करने का जो मेथड है डिवीजन मेथड, आप जो टेंथ क्लास में पढ़ चुकी हो डिवीजन मेथड, भागफल विधि, व्यंजकों की भागफल विधि, वो देखो कैसे। जैसे आपके पास ध्यान दीजिए बेटा, ये या ध्यान देना बेटा, जैसे आपके पास दिया हुआ है सेकंड, ये तो अपने आप में क्या आएगा बेटा, ये तो अपने आप में क्या आएगा, रेशनल प्रॉपर फंक्शन है। क्यों है बेटा ये रेशनल प्रॉपर फंक्शन क्यों है? रीजन, नोमिनेटर की पावर डिनोमिनेटर की पावर से लेस है, इसलिए क्या है रेशनल प्रॉपर फंक्शन है, इसलिए हम इसका integration using by partial fraction से कर सकेंगे। ठीक है, अब ध्यान दो, दूसरा जैसे मान लीजिए आपके पास आ गया एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, यही आ गया मान लीजिए आपके पास x square plus one upon में आ गया बेटा आपके पास x square plus two x plus two आ गया।
तो ये अपने आप में क्या कहलाएगा, देखो इसमें क्या दिया हुआ है, पावर थ्री ले लो आप यहां पर, जिससे मान लो एक तो इसका इक्वल आ जाए पावर, एक इससे ज्यादा पावर आए। तो आप क्या करोगे, ध्यान दो भाई, जो नोमिनेटर उसमें एक्स की मैक्सिमम पावर टू है, डिनोमिनेटर में भी क्या है, इसकी एक्स की मैक्सिमम पावर क्या है टू। तो ये क्या है बेटा, अपने आप में इरेशनल ये जो है आपके पास रेशनल इंप्रॉपर फंक्शन है। क्या है बेटा, रेशनल इंप्रॉपर फंक्शन है, रेशनल इंप्रॉपर फंक्शन। और रीजन मैंने दे दिया इसमें, रीजन मैंने दे दिया क्योंकि नोमिनेटर की पावर क्या बेटा, डिनोमिनेटर की पावर से क्या इक्वल है, ठीक है, या ग्रेटर होगी तो क्या होगा, ये रेशनल इंप्रॉपर फंक्शन होगा। क्लियर। अब यहां ध्यान देना बेटा आप, अब इसका आपको क्या करना है फिर, इसको हम जो रेशनल इंप्रॉपर फंक्शन होता है उसको आप जो बेटा रेशनल प्रॉपर फंक्शन में कैसे कन्वर्ट करोगे वो देखो। तो आप इसमें यूज करोगे बेटा डिवाइडेड जो डिवीजन जो मेथड है वो, आप यहां क्या करोगे बेटा, एक्स स्क्वायर प्लस वन को आप डिवाइड कर रहे हो बेटा, किससे डिवाइड कर रहे हो बेटा, x square plus two x plus one से डिवाइड कर रहे हो। तो भाई ध्यान दो बेटा, इसको मैं किससे मल्टीप्लाई करूं कि अंदर वाली एक टर्म कैंसिल हो जाए बेटा। भाई आपने भागफल विधि पढ़ी है टेंथ क्लास में, जिसको अपन डिवीजन मेथड कहते थे या रिमाइंडर थ्योरम कहते थे आप, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, ध्यान दो, आप क्या करो, इस वाले पोर्शन को आपको ये जो एक्स स्क्वायर इसको कैंसिल करने के लिए आप क्या करो, इस पोर्शन को आप वन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। अब भाई आपने जो है इसको मल्टीप्लाई किया वन से, तो आप लिखो वन से मल्टीप्लाई करके x square plus two x plus one लिख दिया बेटा। अब क्या करोगे, नीचे लाइन डालोगे, साइन चेंज करोगे, माइनस माइनस माइनस, ये कैंसिल हो गया। क्या बचा बेटा वो हमारे पास, क्या बचा रे, माइनस टू एक्स, ये भी कैंसिल हो गया, कैंसिल हुआ कि नहीं हुआ। अब क्या बचा, माइनस टू एक्स बचा। अब माइनस टू एक्स को भी आप डिवाइड करोगे किससे बेटा, x square plus two x plus one से करेंगे, ठीक है। तो आपने इसको क्या किया बेटा, आपने इसकी पावर कम कर ली, तो आप इसको क्या लिखोगे बेटा, इसको लिख सकते हो one minus two x upon x square plus two x plus one. Power down हुई कि नहीं हुई भाई, पावर लेस हुई नहीं उसी, नोमिनेटर की पावर क्या आ गई वन आ गई, डिनोमिनेटर की पावर क्या आ गई टू आ गई। तो आपको क्या करना है, डिवीजन मेथड से पावर डाउन करनी है। अब रही नीचे वाले की बात, इसके आप फैक्टर कर लो, फैक्टर मेथड से।
ठीक है। और फैक्टर मेथड से करने के बाद इसको इस वाले फॉर्म में बनाना है, इस टाइप से फैक्टर शो करने हैं, कर सकते हो क्या? तो मेन बात इसमें यह समझ लेना बेटा कि रेशनल प्रॉपर फंक्शन क्या होता है और रेशनल इंप्रॉपर फंक्शन क्या होता है, मेन बात ये है, ठीक है। जब भी आपको Integration Using By Partial Fraction पढ़ो तो आपको क्या करना है बेटा, आपको यूज करना है सबसे पहले कि ये देखना है कि नोमिनेटर की पावर डिनोमिनेटर की पावर से कम है कि नहीं है, इक्वल है या ज्यादा है, तो आप क्या करोगे, डिवीजन मेथड उसकी डिवीजन मेथड से उसकी पावर को डाउन करोगे। क्लियर? कोई डाउट? एक साइड तो आप लिख लीजिए बेटा form of the rational function, rational function, ठीक है बेटा। एक साइड में आप लिख दीजिए form of the partial fraction, form of the partial fraction. ये ध्यान देना बेटा, इसको समझना सबसे पहले आप। देखो, जब कभी भी आपको रेशनल फंक्शन कौन सी फॉर्म में दिया जाए, जैसे मैं लिख रहा हूं यहां पर p x plus minus q upon x minus a into x minus b, ठीक है, p x plus minus q upon x minus a into x minus b, तो इसका जो पार्शियल फ्रैक्शन होगा वो क्या होगा बेटा, a upon x minus a plus b plus minus है ना, बी अपॉन ये सॉरी प्लस माइनस नहीं प्लस ही लेके चलना आपको ना, इस साइड में जो पार्शियल फ्रैक्शन होगा उसमें प्लस ही लेके चलना है, b upon x minus b. Clear बेटा? चाहे प्लस हो चाहे माइनस हो, पार्शियल फ्रैक्शन में आपको क्या लेके चलना है, प्लस। सेकंड, अब ये क्या है बेटा, ये अपने आप में पावर वन वाले फैक्टर है, क्या है, पावर वन वाले फैक्टर है, तो पावर वन वाले फैक्टरों का जो पार्शियल फ्रैक्शन होगा वो इसी टाइप से करना। अब कई स्टूडेंट कहते हैं सर तीन आ गए तो फैक्टर, जैसे तीन भी हो सकता है बेटा आपके पास यहां पर p x plus minus q upon x minus a into x minus b, into x minus c. अब यहां तीन फैक्टर आ गए, तीन आ गए तो भाई क्या करोगे, पार्शियल फ्रैक्शन में कॉन्स्टेंट भी तीन ले लेंगे। तो क्या लेंगे बेटा, a upon x minus a plus b upon x minus b plus c upon x minus c. Clear? ठीक है। दूसरी बात, ये तीसरी जो आपके पास रेशनल फंक्शन आ जाए, थर्ड जो रेशनल फंक्शन है उसमें देखो बेटा, इसमें आपके पास आ जाए बेटा p x plus minus q upon x minus a का होल स्क्वायर आ गया मान लो, मतलब ये क्या आ गया, पावर टू वाला फैक्टर आ गया, पावर टू वाला फैक्टर आ गया। तो इसका पार्शियल फ्रैक्शन आप कैसे करोगे, इसका पार्शियल फ्रैक्शन करोगे बेटा आप a upon x minus a, a upon x minus a plus b upon x minus a का होल स्क्वायर। मतलब पावर को इंक्रीज करते हुए लिखेंगे, पहले पावर वन फिर पावर टू। ये पावर थ्री में भी आ सकता है, क्या आएगा, पावर थ्री में भी आ सकता है। तो क्या लिखोगे बेटा आप, a upon x minus a plus b upon x minus a का whole square plus c upon x minus a की होल क्यूब कर लोगे ना। मतलब पावर, जैसे मान लो पावर वन पावर वाले हो तो उनको डायरेक्ट लिख देना ए अपॉन बी अपॉन, ठीक है। पावर टू वाले हो तो उनको इंक्रीज करती हुई पावर में लिखोगे आप a upon x minus a plus b upon x minus a का होल स्क्वायर। क्लियर बेटा, कोई डाउट है? चले आगे। इसके बाद में देखिए बेटा नेक्स्ट थर्ड जो आपके, फोर्थ जो आपके पास रेशनल फंक्शन आएगा। अब थर्ड में देखिए, थर्ड में क्या होता है, दोनों का मिक्स दे देता है, ठीक है ना। किसका, एक तो जैसे मान लो आपके पास दे दिया आपको भाई, आपको दे दिया जैसे मान लीजिए p x plus minus q upon में दे दिया बेटा आपको x minus a, x minus a into दूसरा दे दिया बेटा आपको एक्स स्क्वायर प्लस बी दे दिया। एक्स स्क्वायर प्लस बी भी हो सकता है, x square plus b square भी हो सकता है, ध्यान रखना। तो इस टाइप वाले का आप पार्शियल फ्रैक्शन कैसे करोगे बेटा, ध्यान दो। इसका पार्शियल फ्रैक्शन करने का वही, सबसे पहले पावर वन वाले का a upon x minus a plus, यहां पर क्या आ गया, एक्स स्क्वायर प्लस बी आ गया, x square plus b square भी आ सकता है, x square plus a square भी आ सकता है। तो इसको क्या लिखोगे बेटा आप, b x plus c upon x square plus b लिख दोगे। क्या लिखना है इसमें, थोड़ा चेंज हुआ, इसमें क्या हुआ, x square plus b square आ गया, एक्स स्क्वायर प्लस बी आ जाए तो आप क्या लिखोगे बेटा, b x plus c upon में x square plus b. Clear. Next fifth, fifth जो बेटा आपके पास रेशनल जो फंक्शन है वो आ जाए, मान लीजिए आपके पास इस टाइप से आ गया। अब दोनों का कॉम्बिनेशन आ जाए, दोनों का कॉम्बिनेशन, जैसे मान लीजिए भाई p x plus minus q आ जाए और यहां दे दिया आपके पास, जैसे मान लीजिए बेटा x minus a to the whole square into x square plus b square दे दिया, तो इसका पार्शियल फ्रैक्शन कैसे करोगे बेटा, a upon x minus a plus b upon x minus a, last का plus c x plus d upon c x plus d upon x square plus a square. आगे समझ में, इसमें क्या ऐड हुआ, वही पावर को इंक्रीज करते हुए लिखेंगे पहले, फिर इसका जो पार्शियल फ्रैक्शन है वो कैसे लिखते हैं, c x plus d upon x square plus a square. Clear भाई, कोई डाउट थोड़ी है। अब इसके बाद में देखिए नेक्स्ट, जैसे मान लीजिए भाई आपके पास नेक्स्ट आ जाए, जैसे मान लीजिए दोनों का कॉम्बिनेशन आ जाए, कॉम्बिनेशन जैसे मान लीजिए मैंने आपको लिखाया, जैसे मान लीजिए सिक्स में आ जाए आपके पास ये p x plus minus q upon में आ जाए आपके पास में, ध्यान दो बेटा, x minus a into x minus b का होल स्क्वायर आ जाए। ये भी डिफरेंट है। इसमें क्या हुआ, फर्स्ट वाला तो पावर वन वाला, लेकिन सेकंड वाला पावर टू का फैक्टर है, तो इसका भी आप क्या करोगे, पार्शियल फ्रैक्शन करोगे तो बेटा a upon x minus a plus b upon x minus b plus b upon x minus b plus c upon x minus b का होल स्क्वायर। क्लियर। और एक और लिख लीजिए इसमें इंपॉर्टेंट है बेटा, सेवंथ, जैसे आपको दे दे बेटा, आपको दे दिया मान लीजिए x square upon x square plus a square x square plus b square, इसका पार्शियल फ्रैक्शन करोगे आप a upon x square plus a square plus b upon x square plus b square. ये कब यूज करना भाई, ध्यान दो भाई यहां पर, जब ऊपर आपको पावर में एक्स स्क्वायर की टर्म दी जाए, ठीक है ना, एट का जो है बेटा वो ये है x minus alpha into x minus beta upon x minus a into x minus b given हो, तो आप इसका पार्शियल फ्रैक्शन करोगे one plus a upon x minus a plus b upon x minus b. ये बेटा कुछ रेशनल फंक्शन है, उनका पार्शियल फ्रैक्शन आप कैसे शो करोगे, वो इस टाइप से शो करोगे आप। अब इनको नोट कीजिए आप, है ना। एक्स प्लस माइनस क्यू आपको गिवन हो तो अपॉन में आपके दिया हुआ हो बेटा एक्स स्क्वायर प्लस ए और दूसरा दिया हुआ एक्स स्क्वायर प्लस बी का होल स्क्वायर गिवन हो, तो इसका पार्शियल फ्रैक्शन कैसे होगा, a x plus b upon x square plus a फिर plus c x plus d upon x square plus b फिर plus e x plus f upon x square plus b का होल स्क्वायर। ये इस टाइप से करेंगे इसका पार्शियल फ्रैक्शन। मतलब x square plus a square आए, चाहे एक्स स्क्वायर प्लस ए आए, चाहे x square minus a square आए, चाहे एक्स स्क्वायर माइनस ए आए, तो आपको a x plus b use करना है, ठीक है ना, पार्शियल फ्रैक्शन में। हो गया। ये नो की नो फॉर्म आप याद कर लोगे ना पार्शियल फ्रैक्शन की, तो आपके किसी भी क्वेश्चन में डाउट नहीं आएगा। एक इनका जो मेथड है वो देखिए, आप क्या करोगे, इनको पार्शियल फ्रैक्शन में आप कन्वर्ट करोगे। पार्शियल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने पर आपके बाद में इसको आप ए और बी जो कॉन्स्टेंट आपने लिया है वो फिर यहां से आपको फाइंड करना पड़ेगा।
चलो बेटा देखिए बेटा, अब इसमें अपन सॉल्यूशन करेंगे। जैसे आपके पास देखो बेटा क्वेश्चन नंबर एक है, ये टाइप फर्स्ट में है, ये किसमें बेटा, टाइप फर्स्ट में। आपको गिवन है बेटा इंटीग्रेशन आपको फाइंड करना है, integration of x upon x plus one up into x plus two d x, ये गिवन है बेटा, ये गिवन है। सबसे पहले आप यहां ये देखिए बेटा कि ये रेशनल प्रॉपर फंक्शन में है, कन्वर्ट नहीं है, है क्या ये रेशनल प्रॉपर फंक्शन है कि नहीं, ये देखो पहले देख लिया। अब आप रेशनल प्रॉपर फंक्शन है तो आप यहां लिखोगे बेटा using in the form of partial fraction. इसके सॉल्यूशन में करेंगे बेटा, now using in the form of partial fraction, partial fraction, partial fractions. अब देखिए बेटा पार्शियल फ्रैक्शंस में यूज करने का जो मेथड है वो क्या है, ध्यान दो। आपको इसको x upon x plus one into x plus two, ये तो एज it लिखना आपको, ये तो क्या करना है बेटा आपको एज it लिखना है। अब इसका जो पार्शियल फ्रैक्शन होगा ये अपने आप में क्या है बेटा, रेशनल फंक्शन है, रेशनल फंक्शन है तो इसको पार्शियल फंक्शन पार्शियल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो क्या लिखेंगे बेटा, देखो पावर वन वाले हैं तो a upon x plus one, plus b upon x plus two, लिख दिया ऐसे। रूल आप याद करो, पहले मैंने लिखाया था कि पावर वन वालों का पार्शियल फ्रैक्शन क्या होगा, a upon x plus one plus b upon x plus two. Clear? अगर यहां पर x प्लस वन का स्क्वायर होता तो पावर इंक्रीज करते हुए इसका पार्शियल फ्रैक्शन लिखते अपन, ठीक है। यहां तक किसी को डाउट है? अब क्या करना भाई बात, या इसको देखो दो टाइप से मैं आपको एक तो शॉर्टकट मेथड बताता हूं आपको। ए और बी जो आपके पास कॉन्स्टेंट है, आपको क्या करना है क्वेश्चन में इसकी जगह ये यूज करना है, इसकी जगह ये यूज करना है। क्लियर? तो आप क्या करोगे, ध्यान दो, इसको इक्वेशन नंबर वन दे देना आप। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले देखो एक शॉर्टकट मेथड बताता हूं मैं आपको, चलो एक लॉन्ग कट बताता हूं पहले। जब पावर वन वाले आए तो पावर वन वालों का शॉर्टकट मेथड से ए और बी जो आपने कांस्टेंट लिया उसका मान कैसे निकाल दें, ध्यान दो। हाँ भाई ध्यान दीजिए, यहां पर ए के अपॉन में कितना है, आप लिखोगे for a, for a put x plus one is equal to zero, then x is equal to minus one. ठीक है, x ए के अपॉन में कितना x प्लस वन है, इसके इक्वल टू आप जीरो रखोगे क्या आएगा, माइनस वन एक्स की वैल्यू। अब ये जो x की वैल्यू है माइनस वन जो है, ये आप इस साइड वाला जो पोर्शन है उसमें पुट करनी है, उसमें पुट करनी है। किसमें पुट करोगे, जो ए वाला पोर्शन है, ए के अपॉन वाला जो फैक्टर है उसको तो आप यहां से डिलीट मानो, क्या मानोगे, डिलीट। तो यहां से ए इक्वल टू आप क्या निकालोगे, then a equal to x equal to minus one रखा, इसको आपको यूज नहीं करना, इसको यूज करना है, तो क्या रखेंगे माइनस वन प्लस टू, तो ए इक्वल टू कितना आया बेटा बताओ, माइनस वन अपॉन वन, तो ए इक्वल टू कितना आया, निकाल लोगे, कैसे निकाला दोबारा बता रहा हूं। ए जो कॉन्स्टेंट उसका वैल्यू निकालना है, तो मैंने क्या लिखा, four a put x plus one, a के अपॉन में जो उसके इक्वल टू आपने जीरो ले लिया, और यहां से x is equal to क्या फाइंड किया, माइनस वन, और ये माइनस वन किधर पुट करना, इस वाले पोर्शन में जो रेशनल फंक्शन था ना उसमें पुट करना है। और इसमें क्या करोगे, जो ए के अपॉन वाला पोर्शन उसको डिलीट मानते हैं यहां, ठीक है। आपको x की जगह पुट करना है माइनस वन यहां और यहां, ठीक है। माइनस वन रखा, यहां रखा minus one plus two, solve किया minus one by one is equal to कितना है, माइनस वन। अब इसी टाइप से आप निकालो, four b put x plus two is equal to zero, x is equal to, अब ये इस वाले पोर्शन में पुट करेंगे, किसमें बेटा, ये तो रेशनल मतलब पार्शियल फ्रैक्शन है और ये रेशनल फंक्शन, रेशनल फंक्शन में पुट करना है, छोड़ के बी के फैक्टर को, बी के फैक्टर को अपन डिलीट मानते हैं यहां, तो रखो भाई क्या आएगा, b equal to b equal to कितना आएगा, minus two upon minus two plus one. Clear. अब क्या आएगा, b equal to minus two upon minus one, minus one से वन कैंसिल, क्या आ गया b equal to, निकाल लिया। इतना करने के बाद में आपको क्या करना, ध्यान देना आप आगे। ये करने के बाद में आपको क्या करना बेटा, आपने जो रेशनल फंक्शन था उसके इक्वल टू आपने पार्शियल फ्रैक्शन जो लिया है वो पुट करना है। अब देखिए बेटा, now integration क्या था बेटा आपके पास, x upon x plus one into x plus two d x is equal to, हाँ बेटा इसके इज इक्वल टू आपने क्या लिया, a upon integration of a upon क्या लिया बेटा, a upon x plus one d x plus b upon x plus two d x. अब आप क्या करोगे, यहां पर a और b का वैल्यू पुट करो। A का वैल्यू क्या है बेटा बताओ, माइनस वन, तो माइनस का dx upon में x plus का वन, फिर इसमें b का वैल्यू कितना है टू, टू कॉन्स्टेंट बाहर रखो इंटीग्रेशन से, dx upon x plus two. यहां तक कर लोगे, यहां तक किसी को डाउट थोड़ी बेटा। अब देखिए आगे क्या करोगे, अब इन दोनों का आप इंटीग्रेशन जानते हो आसानी से भाई, वन अपॉन एक्स वाले का क्या होता है, लॉग होता है, तो आप क्या लिखोगे, minus log mod x plus one, फिर plus two log mod x plus two लिख दिया, और प्लस में एक कांस्टेंट, ये दोनों का इंटीग्रेशन आप एक साथ कर रहे हो। अब क्या करोगे बेटा, यहां पर ध्यान दो, हाँ भाई ये आप लिख दो माइनस का log mod x plus one ऐसे कैसे, फिर प्लस ये क्या आएगा भाई बताओ, ये लॉग में पावर जो ऊपर जाएगी भाई, log m to the power n बराबर क्या लिखते हैं भाई, एन लॉग एम, तो आप क्या लिखो इसको, लॉग मोड में जो x प्लस टू है इसका स्क्वायर और प्लस में c। अब देखो लॉग का रूल अप्लाई करो, log m plus log m minus log n, तो क्या लिखोगे बेटा, log m upon n, m क्या है बेटा, x प्लस टू का होल स्क्वायर और अपॉन में n ये रहा, और ये मोड क्लोज प्लस c, ये आ गया इसका इंटीग्रेशन।
समझ रहे हो बेटा? एक बार ये लिख लो क्योंकि लॉग के रूल भी मैं आपको यहां पर नोट करवा देता हूं, वो नोट कर लेना ना, समझ रहे हो? एक बार इसको नोट कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है सेवन पॉइंट फाइव में, क्वेश्चन नंबर फाइव में इसका सॉल्यूशन करना आपको। क्या गिवन है बेटा? इंटीग्रेशन इज इक्वल टू, आपको जो गिवन है वो देखिए बेटा, आपको गिवन है two x upon x square plus three x plus two, x square plus three x plus two, ये गिवन है। अब यहां पर क्या हुआ देखो बेटा, फैक्टर नहीं हो रखे इसके डिनोमिनेटर के, डिनोमिनेटर तो उसके फैक्टर नहीं है, तो फैक्टर करना आपको आता है बेटा क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। तो बताइए बेटा, प्लस माइनस करने से तो आपका थ्री एक्स होना चाहिए और मल्टीप्लाई करने से क्या आना चाहिए, टू एक्स स्क्वायर आना चाहिए। तो क्या आएगा बेटा, इसके सबसे पहले आप फैक्टर करो, x square plus two x plus x, plus करोगे थ्री थ्री एक्स आ रहा है, इंटू करोगे टू एक्स स्क्वायर आ रहा है, और फिर प्लस में टू और ये डी एक्स। पेयर बना दो इन दो का और इन दो का, क्या बनेगा बेटा, टू एक्स अपॉन इन दोनों में एक्स कॉमन ले लो, एक्स प्लस टू, यहां से वन कॉमन ले लो बेटा, एक्स प्लस टू और डी एक्स। अब इसको आप यूज कर सकते हो बेटा, two x upon x plus two into x plus one आ गया। अब ये देखो भाई, आप इसमें सबसे पहले ये देखिए कि ये जो है रेशनल प्रॉपर फंक्शन है कि नहीं, नॉमिनेटर की पावर डिनोमिनेटर की पावर से लेस है क्या? लेस है, तो इसका मतलब ये रेशनल प्रॉपर फंक्शन है। तो इसमें अपन क्या करेंगे, using in the form of partial fraction. तो आप यहां लिखोगे now using in the form of partial fraction, using in the form of partial fractions. क्या आएगा बेटा बताओ, पार्शियल फ्रैक्शंस वाली फॉर्म आप यूज करोगे यहां पर, तो क्या आएगा बेटा, two x upon x plus two into x plus one is equal to, क्या लिखो बेटा बताओ, पावर वन वाले फैक्टर है तो a upon x plus two plus b upon x plus one. इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट शो कर देना, इसको सेकंड। अब यहां से शॉर्टकट जो मेथड है वो यूज करो बेटा आप। हाँ भाई लिखो भाई, four A, four A, four A put x plus two is equal to zero, x is equal to minus two. Clear बेटा? पुट करो भाई, x equal to minus two तो a इक्वल टू कितना आएगा, x equal to minus two put, put करो, टू इंटू माइनस टू। अब कौन से फैक्टर में पुट करेंगे, इसमें या इसमें? ये तो डिलीट मानेंगे और इसमें पुट कर दो, तो क्या आएगा बेटा, minus two plus one. Clear बेटा? सोल्व करो, a इक्वल टू कितना आएगा, minus four upon minus one. A का वैल्यू कितना आ गया बेटा, कितना है ए का वैल्यू, फोर। क्लियर? अब आप निकालिए बेटा four b, put x plus one is equal to zero, x is equal to minus one. ये आप किसमें पुट करोगे, रेशनल फंक्शन में, ठीक है। और ये पार्शियल फ्रैक्शन है, और रेशनल फंक्शन में पुट करके आप पार्शियल फ्रैक्शन में एक की वैल्यू फाइंड कर सकते हो। तो क्या है, बी का वैल्यू फाइंड करोगे तो क्या आएगा, बी इक्वल टू आप बेटा two into minus one upon minus one plus two. अब इसको डिलीट मानेंगे अपन, माइनस अपन एक्स की जगह पुट कर दिया, इस एक्स की जगह माइनस वन पुट कर दिया, तो क्या है बेटा हमारे पास, b equal to minus two upon two minus one plus one. B equal to कितना है बेटा, ये हमने फाइंड कर लिया। इसलिए सबसे पहले क्या टेस्ट किया हमने कि ये रेशनल प्रॉपर फंक्शन है या नहीं है, तो आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो किसमें बेटा, पार्शियल फ्रैक्शन में, ठीक है। अब आप यहां इसका सॉल्यूशन करोगे बेटा, तो बताओ भाई क्या आया, so integration of two x upon x plus two into x plus one dx is equal to, क्या भाई यूज किया आपने, a upon x plus two dx plus b upon x plus one dx, यही लेट किया इसके प्लस पे, इसके इज इक्वल टू आपने ये पार्शियल फ्रैक्शन शो किया। ए का वैल्यू कितना है बेटा रखो, ए का वैल्यू फोर, कॉन्स्टेंट बाहर रहेगा, dx अपॉन में x plus two फिर प्लस बी का वैल्यू कितना बेटा माइनस टू, बी का वैल्यू कितना भाई माइनस टू, तो रख दीजिए बेटा minus two into d x upon x plus one. दोनों का इंटीग्रेशन आप जानते हो भाई आसानी से, बताओ बेटा दोनों का इंटीग्रेशन जो क्या आएगा, दोनों का जो इंटीग्रेशन वो क्या आएगा, four log mod x plus two minus two log mod x plus one plus c. तो इसका सॉल्यूशन करोगे बेटा क्या आएगा बताओ रे, log mod x plus two to the power four, ठीक है भाई। और यहां पर फिर माइनस का log mod x plus one to the power two plus c, log m minus log n, तो log m upon n x plus two to the power four upon में क्या आएगा बेटा x plus one to the power two और प्लस सी, ये इसका इंटीग्रेशन आ जाएगा फाइनली, ठीक है। तो इस टाइप से बेटा आप क्या करोगे, जो रेशनल प्रॉपर फंक्शन है उसको कन्वर्ट करोगे पार्शियल फ्रैक्शन में। कन्वर्ट करने के बाद में इसमें आप यूजिंग जो मेथड है पार्शियल फ्रैक्शन का वो यूज करो, कॉन्स्टेंट ए और बी का वैल्यू फाइंड करो, पुट कर दो, पुट करते डायरेक्ट इंटीग्रेशन, कुछ भी नहीं करना। इस टाइप के इंटीग्रेशन में ध्यान रखना, मेथड केवल लॉग वाले जो है ना, लॉग वाले इंटीग्रल वही आएंगे।